उत्तर प्रदेश में रहने वालों के लिए राज्य के पुलिस महानिदेशक की नियुक्ति के नए नियम लागू हुए हैं आईए इसे समझते हैं उत्तर प्रदेश सरकार ने पुलिस महानिदेशक या DGP की नियुक्ति के लिए नए नियमों को मंजूरी दी है नए नियमों के तहट टीजीपी कम से कम दो साल का कार्यकाल पूरा करेंगे इसके अधिरिक्त नियुक्ति के समय अधिकारी के पास कम से कम छे महीने की सेवा शेश होनी जाए एक बारदर्शी और निश्पक्ष प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए एक नामांकन समिति का गठन किया जाएगा इस समिति की अध्यक्षिका एक सर्विस निवरित उच्च न्यायालय के न्यायाधीश करेंगे जिसमें मुख्य सेक्रेटरी कार्यालय, UPSC और अन्यवरिष्ट अधिकारी सदस्य के रूप में शामिल होंगे ये परिवर्तन पुलिस की स्वतंतरता को बनाए रखने और कानून के शासन को बनाए रखने के सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशों के अनुरूप है समाजवादी पार्टी के प्रमुक अखिलेश यादव जैसे कुछ राजनीतिक हस्तियों ने केंद्र सरकार के संभावित इंटर्फिरंस का हवाला देते हुए इस कदम की आलोचना की है फिर भी इन सुधारों का उत्देश शियर उत्तर प्रदेश में पुलिस बल की अखंडता और प्रभाव शीलता को मजबूत करना है